हाई साथियों नमस्कार स्वागत्याप स्वाइव विद्यारतियों का करेंड कमप्टीशन के प्रतिष्ठित मंच पर जहां मैं एक नए टॉपिक के साथ आप लोग के पीच में उपस्तित हुआ हूं और आज का हमारा टॉपिक है बदले गए नाम वर्ष 2023 में जनवरी से दि साथ ज्यां कर दिया गया है इसके बाद है आपका अपट अगला हैहाफ हभीद गंज रेलवे अश्टेशन का संबने आपके मद्द ब्रदेश से इससका नाम वदल की क्या कर दिया है रानी क These पर दिल्ली में आपका जो पर्यावन भवन है इसका नाम कर दिया गया है पंडित दिन्दयाल उपाध्याई जी के नाम पर अगले सब्सक्राव कर दिया अगले प्रस्ति अगले प्रस्टेंगी चलते हैं अगला है आपका राजिस्थान में नाम का बाड़ा है और मिया का बाड़ा जो रेलवे स्टेश्न इसका नाम बदलते कर दिया गया है क्या महेश नगर किस नाम से किया गया है महँच नगर के नाम से किया गया है अगला है कि इतवारी मेल वे स्टेशन के धिर्माitelों करें आ हृता है आपका नाजपूर में और माहाराष्ट में और नापूर को यूरान सिटी ऑफ इंडिया भी कहा जाता है संतरा नगरि के रूप में घखे से विख्याना आगपुर रकषब तो यह वहीं पर है आपका इतवारी रेलवेस्टेशन इसका नाम कर दिया गया कियो में डी?!?! गया है अब की नाम से जानेंगे के जब दिन हम बात करतेहं तो पदनाव स्वामी चैंपल के साथ साथ सब याद रखेगा ट्रुवन्ध क्यां कि कहते हैं विक्रम सारा बाई सपेश सेंटर रहे हैं यहीं पर है आपका के बाद नहां आपका अटल नगर बिहारी बाजपे जी के नाम पर इनका नाम रखा गया है अगला कोश्चन है आपका दौलताबाद किले का नाम बदल कर क्या किया गया है अब इसको हम सभी लोग देव गिरी का किला कहेंगे तो देवगिरी नाम आप लोगों को ध्यान में रखना है दसे दौलताबाद और दसे देवगिरी का किला अगले प्रश्चन को चलते हैं अगला है आपका तेलिया अफगान उत्तर प्रदेश का एक गाउं है और कहां पढ़ता है यह तेलिया अफगान कर दो का नाम बदल कर सुधार ग्रह किया है तो तरप्रदेश कवर्मेंट पर तक रहे नाम कर दिया गया है भारत को एकटा वाज़ात सूद्र में बादने वाले सरदार बाल्ला भाई पतेल एक्ता कक्ष के नाम से यह नाम हो गया है और सरदार बाल्ला भाई पतेल जी जब भी बात आईगी तो आपको याद रखना है बार्दोली सत्याग्रह जब हुआ था तो बारदोली की महिलाओं ने ही सरदार बल्ला भाई पडेल को सरदार की उपाधी दी थी यह पॉइंट याद रखना है अगले प्रश्म क्यों चलते हैं अगला है आपका पुराना संसथ भवन को हम लोग समविधान भवन के नाम से जानेंगे यह पॉइंट याद रखेगा एडवर्ड लूटियंस के द्वारा इसको डिजाइन किया गया था यह वाला फैक्ट याद रखेगा लेकिन अगले प्रश्म क्यों चलते हैं अगला है प्रताफगड रेलिवे स्टेशन का नया नाम कर दिया गया है मा बेलहा देवी धाम के नाम पर यह वा अगले प्रशन को चलते हैं अगला प्रशन है आपका शिमला शिमला पढ़ता है बच्चों आपके हिमाचल प्रदेश में कहां पढ़ता है हिमाचल प्रदेश में पढ़ता है शिमला का नाम क्या हो गया है आपका शामला और शिमला की जब भी बात करेंगे हिमाचल प्रद तो ही माचल को और दूसरा उत्राखंड को वेरी गुड वेरी गूत ही माचल कि जो राजदानी है नाम नाम कर दिया गया है नरमदा क्यों आगए थे वह एक्सप्रेस कर दिया है उस्मानााद शेहर का नाम बदल में तुझ 나와 और यह नमारास्ट के उति यहांगा कर्दी आज गे लिए से वर्ष 2023 में जनवरी से लेकर दिसंबर माहा तक जितने भी बदले गए नाम हैं उनके उपर मैंने चर्चा करी इसके उपर एक वीडियो मैं लेकर और आऊँगो आप लोग के बीच में यह आपका फर्स्ट पार्ट रहेगा और भी जो जो नाम बदले गए हैं उसके उपर सब्सक्राइब करेंगे आज की लिए इतना ही थैंक्यू वेरी मस्ट धन्यवार आप समय में थैंक्यू करको ऑज़ जो झाल आप झाल आप। झाल झाल